है बाकि दोनों से और बयान लेने की कोशिश हो रही है लवलेश के पिता उसकी बाइट उनका बयान सामने आया है लवलेश के पिता का बयान पर पहले साहर हम से घर से किसी कोई चीज से मतलब घज नहीं आता है प्रियाग्राद जी यह आता जाता था यापको बताता था यह नहीं नहीं से बबाते चीज नहीं है और भूरा मोहला बटा सकता है पूरा घर बटा सकता है भाट में कि लोगों से कोई मतलब गज नहीं थे शालों से बोल चाल बंदर जब लड़की की थखपर मारा था इसका इक केस चला जों साथ अधिक बटिया को सब्सक्राइब तो इसका मुकदमा चल रहा है फिर क्या रहां यहाँ घर से निकला है यह क्या करता है वैसे क्या काम है सबसे बढ़ा है नहीं से नंबर का अच्छा यह बताईए कि अभी आपको जो यह जानकारी कैसे हुई कि कल ये भी साप मिलता जो टो टीवी देख रहे थे अभी कि कुछ कहना चाहेंगे आप क्या करना हुआ कि जैसे उसने जो वार्दात को अंजाम दिया है कि का करने इसमें कहने जाए क्या रहा है सब धनके हमारे पास कुछ कि पढ़ाई आप इसने हैं अब इस समय कुछ नहीं करता था पूछ नहीं क्या किसी लोगों के साथ इसांगत्ती जो ऐसे लोग आए रहे रहें कि लाड़का है का जो बहुत से कुई मतलबे गजिने तो हम का बताएं कि किसी संगत्ती कौन सथा हमलावर तीनों हमलावर में से एक लवलेश तिवारी बांदा का रहने वाला जो उसके पिता जी की जो बाइट थी उनका जो बयान था वो आप सुन रहे थे वो कह रहे थे हम क्या बता दें क्या संगत्ती है लेकिन इंटरपास किया हुआ इसके पहले भी जेल जा चुका है चार भाई है ये तीसरे नंबर का एक बहन है और साथ आट दिन पहले घर आया था और उसके बाद से पता नहीं बहुत सारे सवाल हैं इस समय लेकिन ये बात सामने आ रही है कि आज जो पोस्पार्टम होगा पांच डॉक्टर्स का पैनल बनाया गया है